हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आपके भी फ़ोन में phonepe open nahi ho raha hai या तो फिर phonepe nhi chal rha hai? तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं और कैसे आप अपने फ़ोन में पहले की तरह फ़ोनपे को ओपन कर सकते हो और उसको चला भी सकते हो। तो आपको ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है और इसे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसलिए आपको क्या करना है, वीडियो को फुल वॉच करना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। उससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक मेरी यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर लीजिए और SUBSCRIBE करने के बाद ऑल के बटन पर क्लिक कर दीजिए। आइए फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैं अपनी मोबाइल की होम स्क्रीन पर आ चुका हूँ। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरा phonepe open nahi ho raha hai या तो फिर phonepe चल नहीं रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करूँ, तो उसके लिए सबसे पहले आप फ्रेंड्स आपको क्या करना है कि आप जो भी सिम कार्ड यूज़ करते हो उस सिम कार्ड से आपको प्रॉपर इंटरनेट कनेक्शन आपको मिल रहा है या नहीं मिल रहा है वो आपको एक बार चेक कर लेना है। तो उसके लिए क्या करना है, आपको फ़ोन की जो भी स्क्रीन है उसको ऊपर से नीचे कर देना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने फ़ोन की स्क्रीन को ऊपर से नीचे कर दिया है। अब आपको क्या करना है, अगर आपको फुल इंटरनेट कनेक्शन मिल रहा है लेकिन फिर भी आपका phonepe open nahi ho raha hai या तो फिर नहीं चल रहा है तो आपको अपने फ़ोन को फ्लाइट मोड में कर देना है। फ्लाइट मोड में ऑन करने के बाद उसको ऑफ कर देना है और उसके बाद अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कर देना है। ये काम आपको करने के बाद आपको क्या करना है, फ़ोनपे को ओपन कर लेना है। अगर आपका फ़ोनपे ये ट्रिक फॉलो करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर प्ले स्टोर पर आ जाना है। प्ले स्टोर पर आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है फ़ोनपे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने फ़ोनपे यहाँ पर सर्च कर लिया है। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मुझे एक ओपन करने का ऑप्शन मिल रहा है, उसकी जगह पर आपको यहाँ पर एक अपडेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, अपने फ़ोनपे को अपडेट कर लेना है। हाँ दोस्तों, अगर आप फ़ोनपे का कोई ओल्ड वर्जन यूज़ करते हो और आपने प्ले स्टोर पर से अभी तक फ़ोनपे को अपडेट नहीं किया हुआ है तो उसकी वजह से भी आपका phonepe nhi chal rha hai, नहीं ओपन हो रहा है। तो यहाँ पर अपने क्या, अपने आपको क्या करना है, यहाँ पर फ़ोनपे को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपका फ़ोनपे का बिल्कुल न्यू वर्जन, लेटेस्ट वर्जन हो जाएगा। उसके बाद वो अपने फो-, आपके फ़ोन में आसानी से ओपन भी होगा और आसानी से चल भी सकेगा। तो यहाँ पर आपको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद क्या करना है, आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद क्या करना है, आपको फ़ोन के सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन मैनेजर करके एक ऑप्शन मिल जाता है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है।
उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, फ़ोन पे को सर्च कर देना है। तो यहाँ पर हम फ़ोन पे एप्लीकेशन को फाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने फ़ोन पे एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, स्टोरेज वाले ऑप्शन पर आ जाना है। स्टोरेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाता है, क्लियर डेटा और क्लियर कैचे। तो यहाँ पर आपको क्लियर कैचे पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन पे में जो भी अननेसेसरी एरर है, अभी जो भी प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, इसको क्लियर कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स क्या करना होगा, यहाँ पर आप क्लियर डेटा भी करना है। क्लियर डेटा करने से क्या होगा कि आपके फ़ोन पे में जो भी अकाउंट है वो लॉग आउट हो जाएगा, यानी कि आपका फ़ोन पे से कोई अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा। यानी कि आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लियर डेटा जैसे ही करोगे आपका फ़ोन पे अकाउंट, फ़ोन पे में जो भी अकाउंट है वो लॉग आउट हो जाएगा। उसको आपको दोबारा लॉगिन करना होगा। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको दोबारा फ़ोन पे पर क्लिक करना है। फिर फ़ोन पे आपका ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। उसके बाद ओटीपी आ जाएगा, अपने मोबाइल नंबर को डाल देना है और उसके बाद अपने जो भी, तो दोस्तों आप जैसे ही अपने फ़ोन पे को ओपन करोगे तो वहाँ पर आपका phonepe open हो जाएगा। उसके बाद अपने फ़ोन पे में मोबाइल नंबर डाल देना है, उसके बाद लॉगिन कर देना है। तो आपका जो भी बैंक अकाउंट है वो वहाँ पर आ जाएगा और आपका पहले की तरह phonepe open भी होगा और चलने भी लगेगा। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों वीडियो आप देख लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। फिर मिलता है हमारे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।